हेलो एवरीवन, मैं ज्योति एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने परिवार kumar ias में। आज मैं आप सभी के लिए gk gs Session के अंतर्गत एक नया टॉपिक लेकर आई हूं, जो कि है जनवरी महीने से जुड़े कुछ important days, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष हम 4 जनवरी को मनाते हैं, क्योंकि इस दिन लुइस ब्रेल का जन्म हुआ था। इनके जन्म दिवस पे हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि 16 साल की उम्र में ब्रेल लिपि का आविष्कार किया इन्होंने और नेत्रहीनों को पढ़ने लिखने की काबिलियत दी, इसलिए हम विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पक्षी दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस प्रतिवर्ष 5 जनवरी को मनाया जाता है। लोगों को पक्षियों के प्रति जागरूक करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? विश्व युद्ध अनाथ दिवस हम 6 जनवरी को मनाते हैं। विश्व युद्ध के कारण अपने माता-पिता को खोने वाले बच्चों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए और उनके आ-, सामने आने वाली जो भी दर्दनाक स्थितियां होती हैं उनको संबोधित करने के लिए हर साल ये दिवस मनाया जाता है। Option C is the correct answer. Next question, 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को हम प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। इसी दिन महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे और वो सन कौन सा था? 9 जनवरी 1915। इसी दिन महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से मुंबई वापसी लौटे थे। Option A is the correct answer. Next question, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस हम 10 जनवरी को मनाते हैं। यह वो दिन है जब यूएनजीए में हिंदी पहली बार बोली गई थी। 1949 में यूएनजीए में हिंदी पहली बार बोली गई थी। यूएनजीए की फुल फॉर्म क्या है? United nation general assembly. तो option B is the correct answer. Next question है, राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो जो राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस है वो हम प्रतिवर्ष 11 जनवरी को मनाते हैं। इस दिन का उद्देश्य है मानव तस्करी पीड़ितों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाना, साथ ही उनके अधिकारों को बढ़ावा देना और उनकी रक्षा करना। मानव तस्करी का, मानव तस्करी को हम गुलामी का एक आधुनिक रूप भी कह सकते हैं।
देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Option C is the correct answer. Next question है, राष्ट्रीय युवा दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस प्रतिवर्ष हम 12 जनवरी को मनाते हैं, क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ था। युवाओं को प्रेरित करने के लिए इस दिन हम ये दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को हम भारतीय सेना दिवस मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन के एम करियप्पा ने भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ के रूप में अपना पदभार संभाला था। तो option is the correct answer. Next question है, राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस हम 16 जनवरी को मनाते हैं। जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने इसकी शुरुआत 2021 में की थी। Option is the correct answer. Next question है, त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस हम 21 जनवरी को मनाते हैं। आगे देखते हैं next question. Option C is the correct answer. Netaji Subhash Chandra Bose जयंती कब मनाई जाती है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बोस जयंती हम 23 जनवरी को मनाते हैं। Option C is the correct answer. Next question है, राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो जो राष्ट्रीय बालिका दिवस है प्रतिवर्ष हम 24 जनवरी को मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री जो है इंदिरा गांधी, इन्होंने प्रधानमंत्री की शपथ ली थी और देश की बालिकाएं महिलाओं को जागरूक करने के लिए दिवस मनाया जाता है। इसी दिन हम अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी मनाते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या है? Is the correct answer. Next question, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये अभी हमने देखा 24 जनवरी को मनाया जाता है। शिक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। Option is the correct answer. Next question है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस हम 25 जनवरी को मनाते हैं। 25 जनवरी को मनाते हैं। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है नागरिकों में चुनावी जागरूकता को बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये भी हम 25 जनवरी को मनाते हैं। ये साल में दो बार मनाया जाता है, एक राष्ट्रीय स्तर पर और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम ये 27 सितंबर को मनाते हैं। तो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाने का जो उद्देश्य है वो है भारत संस्कृति और पर्यटन स्थलों को बढ़ावा देने के लिए ये हर साल हम 25 जनवरी को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं, ये आप सबको पता है। इसके साथ साथ हम अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस भी मनाते हैं। तो इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, option C is the correct answer. Next question है, भारतीय समाचार पत्र दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय समाचार पत्र दिवस हम 29 जनवरी को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहीद दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो शहीद दिवस हम प्रतिवर्ष 30 जनवरी को मनाते हैं। इसके अलावा साल में ये भी दो बार मनाया जाता है, 30 जनवरी और दूसरा है 23 मार्च। 30 जनवरी को जो हमारे भारत के राष्ट्रपिता थे महात्मा गांधी, इनको गोली मारकर इनकी हत्या कर दी गई थी, इसलिए हम 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाते हैं। और 23 मार्च को देश के तीन नायकों भगत सिंह, शिवराज राजगुरु और सुखदेव थापर को अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया था, इसलिए हम 23 मार्च को शहीद दिवस मनाते हैं। प्रतिवर्ष जनवरी के अंतिम रविवार को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इस दिन हम विश्व कुष्ठ रोग दिवस मनाते हैं। इस बार हमने ये दिवस 30 जनवरी को मनाया था और यह दिवस हर साल जनवरी के आखिरी रविवार को मनाया जाता है। तो I think ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। Option B is the correct answer. फिर मिलते हैं नेक्स्ट Session में। I hope आप सभी को ये Session अच्छा लगा होगा। Thank you so much.